हम आपके लिए लेकर आए हैं history की क्लासेस। आज से आपकी history की क्लासेस शुरू हो रही हैं और chapter वाइज आपकी history की क्लासेस चलेंगी। आपका सुबह आठ बजे से history की क्लासेस शुरू होंगी। तो आइए आज शुरू करते हैं history का chapter नंबर एक। हमारा chapter नंबर एक का नाम है यूरोप शक्तियों का भारत में आगमन। तो चलिए करते हैं शुरू chapter. व्यापारिक मार्ग। प्राचीन काल से ही भारत का विदेशों से संपर्क रहा है। सोलहवीं शताब्दी से भारत से व्यापार करने के लिए यूरोप शक्तियाँ ने भारत आना प्रारंभ किया, जिनमें पुर्तगाली, डच, फ्रांसीसी और ब्रिटिश प्रमुख थीं। भारत और यूरोप के मध्य व्यापार जल और थल द्वारा हुआ करता था। इन मार्गों की संख्या तीन थी। प्रथम मार्ग फारसी की खाड़ी से होता हुआ समुद्री मार्ग था। इस मार्ग से इराक, तुर्की, वेनिस और जिनेवा से व्यापार होता था। दूसरा मार्ग था लाल सागर से अलेक्जेंड्रिया का था, जहाँ से समुद्र द्वारा वेनिस और जिनेवा को जाया जाता था। तीसरा मार्ग मध्य एशिया से मिस्र और यूरोप के लिए था। इस प्रकार से यूरोप के सभी क्षेत्रों में भारत की वस्तुओं के वितरण के लिए वेनिस और जिनेवा प्रमुख व्यापारिक केंद्र थे। इटली ने भारत के प्रमुख वस्तुओं के व्यापार पर अपना एकाधिकार जमाने के लिए यूरोप की शक्तियों की व्यापार में हिस्सेदारी को रोक दिया। पंद्रहवीं शताब्दी चौदह सौ तिरपन ईस्वी में कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों ने अपना अधिकार कर लिया। अब तुर्कों ने यूरोप और भारत के मध्य पुराने सभी संचार के माध्यमों को बंद कर दिया। कुस्तुनतुनिया नगर व्यापार मार्ग का मुख्य द्वार था, अतः व्यापार के लिए यूरोप के व्यापारियों को कुस्तुनतुनिया नगर पार करना ही पड़ता था। लेकिन तुर्कों द्वारा मार्ग पर कब्जा होने के कारण भारत के मध्य व्यापार को बहुत धक्का लगा। समुद्री मार्ग की खोज। अब यूरोप वासियों के अब यूरोप वासियों ने सम, अब यूरोप वासियों ने व्यापार के लिए नए समुद्री मार्ग की खोज करना आरंभ कर दिया। इन जगहों की खोज मात्र एक संभावनाओं पर आधारित थी, इसलिए कुछ नाविकों ने यूरोप के उभरते राज्यों के महत्वाकांक्षी राजाओं व रानियों को धन, धर्म और ध्वज के सपने दिखाए।
धन राज्य की आमदनी के लिए धातु, सोना, चांदी, मसाले के फ़ायदे व्यापार से एकत्रित करने की संभावना थी। धर्म, ईसाई धर्म का दूर दराज इलाकों पर प्रचार करना। ध्वज, यूरोप के राष्ट्रों का झंडा दूर दूर उपनिवेशों पर फहराए, जिससे उनका साम्राज्य बढ़ेगा। यूरोप के राजाओं ने इन नाविकों की समुद्र यात्रा का खर्चा वहन किया। इन नाविकों ने कुतुबनुमा की सहायता से रास्तों की खोज में लंबी या, समुद्र यात्राएँ की। कुतुबनुमा के द्वारा दिशाओं का ज्ञान होता था। भारत की खोज में निकले स्पेनिश निवासी कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी तथा पुर्तगाल निवासी वास्को डी गामा अपनी लंबी यात्रा के दौरान अफ्रीका के दक्षिणी छोर से होते हुए भारत के पश्चिमी समुद्र तट कालीकट बंदरगाह चौदह सौ अठानवे ईस्वी पर पहुंचकर भारत की खोज की। अब पुर्तगाल को हिंद महासागर होते हुए पूर्वी द्वीप समूह का नया जलमार्ग मिल गया। अब यूरोप और भारत के मध्य व्यापार पुनः आरंभ हो गया। कुतुबनुमा एक कंपास था। कंपास को कुतुबनुमा कहते हैं। इसे आप देख सकते हैं, ये रहा। यूरोपीय व्यापार। पुर्तगाल ने हिंद महासागर के मध्य होने वाले व्यापार पर अपना अधिकार कर लिया। वे सोना चांदी लाते और हमारे देश से सूती, रेशम, कपड़े और विभिन्न मसाले ले जाते और बहुत मुनाफा कमाते। पुर्तगाल की मज़बूत नौसेना के कारण हिंद महासागर से कोई और दूसरा पुर्तगाल की इजाज़त के बिना अपना जहाज़ नहीं ले जा सकता था। वास्को डी गामा के भारत पहुँचने के बाद एक एक करके हॉलैंड, फ्रांस, इंग्लैंड के व्यापारी भारत आने लगे। भारत में यूरोपीय व्यापारियों की होड़। व्यापार करने के लिए लंबी यात्रा करने वाले जहाज़, नाविक, धन तीनों साधन बहुत महत्व था। इन साधनों को प्राप्त करने के लिए कुछ अमीर यूरोपीय व्यापार व्यापारियों ने सत्रहवीं शताब्दी की शुरुआत में 1600 से 1670 ईस्वी के बीच व्यापारिक कंपनियाँ स्थापित की। व्यापारिक कंपनियों का अर्थ है व्यापार में कई लोगों की हिस्सेदारी का होना, share, जिसे हम share भी कहते हैं। सभी हिस्सेदार व्यापार में अपनी अपनी पूंजी लगाते, लगाई गई पूंजी के अनुपात में व्यापार से प्राप्त मुनाफे को आपस में बांट लेते। इंग्लैंड में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी बनी, हॉलैंड में डच ईस्ट इंडिया कंपनी बनी, फ्रांस में फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी बनी। कम आज भी निजी कंपनियाँ इसी प्रकार से पूंजी इकट्ठा करती हैं।
यूरोप कंपनियों के आगमन का क्रम। सबसे पहले पुर्तगाल आए थे। सन चौदह सौ अठानवे ईस्वी में पुर्तगाल आए थे। फिर अंग्रेज़ सोलह सौ ईस्वी में अंग्रेज़ आए थे। डच सोलह सौ दो ईस्वी में आए थे। फ्रांसीसी सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में आए थे। भारत में सबसे पहले पुर्तगाली व्यापार करने आए थे। इन्होंने पश्चिमी समुद्र तट पर गोवा दमन द्वीप में अपना व्यापारिक केंद्र खोला। विदेशी कंपनियों के इन व्यापारिक केंद्रों को कोठी या फैक्ट्री कहा जाता था। फैक्ट्री या कोठी। फैक्ट्री शब्द का प्रयोग व्यापारिक केंद्रों में स्थापित कार्यालय अथवा कोठी से था। फैक्टर शब्द का अर्थ एजेंट है। कंपनी की ओर से कार्य करने वाले व्यापारिक एजेंट जिस कोठी में कार्य करते थे, उसे फैक्ट्री कहा जाता था। यूरोपियों की बस्तियों के लिए सैनिक रखे जाते थे। कोठियों की रक्षा किलों की तरह होती थी। इन किलों की सुरक्षा के लिए यूरोपीय व्यापारी सशस्त्र सैनिक तैयार तैनात करते थे। वास्को डी गामा के भारत पहुँचने के बाद एक एक करके हॉलैंड, इंग्लैंड, फ्रांस के व्यापारी जल के रास्ते से भारत आने लगे। इस समय तक हिंदुस्तान के किसी भी शासक ने नौसेना तैयार करने की बात सोची तक नहीं थी। इंग्लैंड निवासी जो डच कहलाते थे, कालीकट, कोचीन, नागापट्टनम, चिनसूरा में व्यापारिक केंद्र खोले। फ्रांसीसियों ने मछलीपट्टनम, पुडुचेरी, चंद्रनगर माही स्थानों में अपने व्यापारिक केंद्र खोले। अंग्रेज़ अंग्रेज़ों ने अपने को केवल समुद्र तट तक ही सीमित नहीं रखा, बल्कि सूरत, कैम्बे, अहमदाबाद, आगरा, कड़ौच, पटना, कासिम बाज़ार स्थानों में व्यापारिक केंद्र खोले। भारत में यूरोप के सभी देशों के व्यापार पुर्तगाल के हाथ से व्यापार छीनने की होड़ में लगे रहते। उनकी कोशिश रहती कि वे भारत से कम से कम कीमत में सामान खरीद सकें, फिर इसी सामान को यूरोप में अधिक से अधिक दाम पर बेच सकें और खूब मुनाफा कमा सकें। उन्होंने पाया कि सूरत, मसूरीपट्टनम, मछलीपट्टनम जैसे बड़े बंदरगाहों पर जो सामान व्यापारियों द्वारा बिकने लाया जाता है, वह महँगा मिलता है।
इसीलिए यूरोप के व्यापारी गांव-गांव में अपना आदमी या एजेंट भेजते, सीधे कारीगरों से माल खरीदने की कोशिश में रहते ताकि सस्ता माल मिले। समय के साथ साथ पुर्तगाली नौसेना और किलों की ताकत अंग्रेज़, डच और फ्रांसीसियों से कई मुकाबलों के कारण कमज़ोर पड़ गई। कुछ समय तक किसी एक का भारत के व्यापार पर अधिकार नहीं जम सका। विदेशी कंपनियों ने भारत में लाभ कमाने के लिए साम दाम दंड भेद सभी तरीके अपनाए। बादशाहों व राजाओं के पास अपने अपने प्रतिनिधि दूत भेजे और भारत में खुलकर व्यापार करने की इजाज़त मांगी। अनुमति प्राप्त करने के लिए ये खुशामद भी किया करते थे। फलस्वरूप राजाओं ने इन राजाओं ने अधिकार पत्र फरमान जारी किए। व्यापारियों के दूतों ने कुछ करों को न देने की छूट मांगी। इसके बदले में उन्होंने बादशाहों व राजाओं को नवीन वस्तुएँ भेंट की। मुगल बादशाह जहांगीर के दरबार में कैप्टन हॉकिंग 1608 ईस्वी में आने वाला प्रथम अंग्रेज़ राजदूत था। इसके बाद सर टॉमस रो 1615 ईस्वी में जहांगीर के बाद जहांगीर के दरबार में आया। जब उसने जहांगीर के दरबार की शान शौकत देखी तो वह बहुत प्रभावित हुआ। उसने सम्राट को अंग्रेज़ अंग्रेज़ी दस्ताने भेंट किए और इंग्लैंड के इस्तेमाल की जाने वाली बग्घी दी, जिससे जहांगीर बहुत प्रसन्न हुआ। राजाओं के मन में यह आशा थी कि उनके राज्य का खजाना बढ़ेगा तथा करों में छूट देने से उनके राज्य में ज़्यादा व्यापारिक आकर्षित होगा, राज्य खूब फलेगा फूलेगा, जिससे अधिक कर मिलेगा। हिंदुस्तान के राजाओं के मन में यूरोप व्यापारियों की तरफ़ से मिलने वाली धमकी का भी असर होने लगा। पुर्तगाली नौसेना का मुकाबला दूसरे यूरोपीय देशों की सशक्त नौसेना ही कर सकती थी और हिंदुस्तान के जहाज़ों को पुर्तगाली पुर्तगालियों के खतरे से सुरक्षा की ज़रूरत थी। फ्रांसीसी, अंग्रेज़ और डच कहते कि व्यापार की छूट दोगे तभी हम हिंदुस्तानी जहाज़ों की सुरक्षा की गारंटी देंगे, नहीं तो मौका मिलने पर उन्हें लूटा व दबाया जाएगा। इन नीतियों व स्थितियों का फ़ायदा उठाकर यूरोप के व्यापारियों ने हिंदुस्तान में व्यापार से खूब लाभ कमाया। उन्होंने कई टैक्स न देने की छूट मिली। ज़मीन खरीदकर उन्होंने अपने गोदाम, घर, बंदरगाह और अपने किले बनाए।